नमस्कार दोस्तों, आपका अपने स्टडी चैनल UDAY J DEEP CLASSES में स्वागत है। हम आंकड़ों की समझ टॉपिक के बारे में पढ़ रहे थे। इस टॉपिक की हमारी तीसरी वीडियो है। यदि आपने इससे पहले वाली दो वीडियोस नहीं देखी हो तो प्लेलिस्ट में जाकर आप उनको भी जरूर देख लें। और हमारी टोटल क्लास की बात करें तो कौन सी क्लास है, क्लास नंबर 14 है। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। निर्देश प्रश्न संख्या 15 से 17, एक सप्ताह के भिन्न भिन्न दिनों में इलेक्ट्रिक बल्ब की बिक्री का वर्णन निम्न तालिका में दर्शाया गया। यानी कि यहाँ पर एक तालिका दी हुई है और यहाँ पर क्या दर्शाया गया, सप्ताह के भिन्न भिन्न दिनों में इलेक्ट्रिक बल्बों की बिक्री का वर्णन इस तालिका में दर्शाया गया। तो हमें इस पर आधारित क्वेश्चनों को देखना है, इस पर किस तरीके से क्वेश्चन बनेंगे। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, शुक्रवार में बेचे गए इलेक्ट्रिक बल्बों की संख्या कितनी है। शुक्रवार में बेचे गए इलेक्ट्रिक बल्बों की हमें संख्या बताना है। तो देखिए यहाँ पे तालिका को समझिए। दिन, देखिए दिन का कॉलम यहाँ पे सोमवार, मंगल, बुध, गुरुवार, शुक्रवार, शनि, रविवार। और यहाँ पे क्या दिया है, इलेक्ट्रिक बल्बों की संख्या। देखिए इलेक्ट्रिक बल्बों की संख्या को हैश से दर्शाया, तो एक हैज बराबर कितना होगा, एक हैज इक्वल होगा दो बल्ब, यानी एक हैज किसको दर्शा रहा है, दो बल्बों की संख्या को। जैसे कि हम सोमवार की बात करें, सोमवार में कितने हैज है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः हैज हैं। तो टोटल बल्ब देखें तो एक हैज में दो बल्ब, तो छः हैज में कितने होंगे, छः दूनी बारह बल्ब। इस तरीके से हम इस तालिका को समझेंगे। तो देखिए यहाँ पे इस क्वेश्चन को फिर से पढ़ते हैं। शुक्रवार में बेचे गए इलेक्ट्रिक बल्बों की संख्या है। शुक्रवार देखिए, शुक्रवार शुक्रवार में हैजों की संख्या काउंट कीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात हैज है। क्या पूछा है, शुक्रवार में बेचे गए इलेक्ट्रिक बल्बों की संख्या कितनी है। देखिए एक हैज कितने बल्ब को दर्शा रहा है, दो बल्ब को, तो सात हैज हैं तो कितने बल्ब को दर्शाएंगे, सात दूनी चौदह। तो शुक्रवार को कितने बल्ब बेच रहा है, चौदह बल्ब बेच रहा है। इलेक्ट्रिक बल्बों की संख्या निकालना है। तो देखिए आंसर क्या होगा हमारा, चौदह बल्ब। यानी शुक्रवार को कितने इलेक्ट्रिक बल्ब बेचे गए, तो वो चौदह बल्ब बेचे गए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस दिन इलेक्ट्रिक बल्बों की बिक्री समान संख्या में है। यानी किस दिन इलेक्ट्रिक बल्बों की संख्या, इलेक्ट्रिक बल्ब समान संख्या में बेचे गए। तो ऑप्शन है देखिए सोमवार और रविवार। देखिए सोमवार को देखिए तीन तीन छः हैज, और दूसरा क्या कह रहा है रविवार। रविवार को देखिए यहाँ पे देखिए ज़्यादा दिख रहा है तीन तीन छः और तीन नौ, यानी यहाँ नौ हैज हैं और यहाँ कितने छः हैज, यानी कि बल्बों की संख्या सोमवार और रविवार को कैसी समान नहीं होगी। क्वेश्चन में क्या पूछा, किस दिन इलेक्ट्रिक बल्बों की संख्या कैसी है, ये यानी कि किस दिन इलेक्ट्रिक बल्बों की बिक्री समान संख्या में है? तो देखिए किस दिन इलेक्ट्रिक बल्ब समान संख्या में बेचे गए, सोमवार और रविवार को नहीं बेचे गए। मंगल और शनिवार देखते हैं, मंगल को देखिए तीन तीन छः सात है जो यहाँ पे। अब शनिवार को देखिए चार है जो, यानी कि यहाँ पे बल्बों की संख्या भी कैसे होगी, असमान होगी। अब तीसरा देखिए रविवार और गुरुवार, रविवार देखिए रविवार कितने हैं, नौ हैज हैं, और गुरुवार, गुरुवार कितने तीन दो पाँच हैज हैं, यानी कि यहाँ पे भी बल्बों की संख्या कैसी होगी, समान नहीं होगी। डी ऑप्शन देखिए बुधवार व शनिवार, बुधवार में देखिए एक दो तीन चार हैज हैं, और शनिवार एक दो तीन चार हैज हैं। एक हैज कितने बल्ब को दर्शा रहा है, दो, तो चार हैज आठ बल्ब, और यहाँ भी चार हैज आठ बल्ब, यानी कि बुधवार और शनिवार को बेचे गए बल्बों की संख्या कैसी होगी, समान होगी। क्वेश्चन वही पूछा किस दिन इलेक्ट्रिक बल्बों की बिक्री समान किसमें संख्या में है। हैज देख लें इक्वल, जिसमें हैज होंगे उसमें बल्ब की संख्या भी इक्वल ही होगी। एक हैज दो बल्ब को दर्शा रहा है तो यहाँ पे चार हैज आठ बल्ब को, और यहाँ पे भी चार हैज आठ बल्ब को दर्शाएंगे, तो ऑप्शन हमारा डी यहाँ पे सही आंसर होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यदि एक बक्से में नौ बल्ब आ सकते हो, यदि एक बक्से में कितने नौ बल्ब आ सकते हो, तब पूरे सप्ताह के लिए कितने बक्सों लगभग में निकालना की आवश्यकता होगी। क्वेश्चन को फिर से समझिए आप, यदि एक बक्से में कितने बल्ब आ रहे हैं, नौ बल्ब, यानी कोई एक बक्सा है उसमें कितने बल्ब हैं, नौ बल्ब आ सकते हैं, तो पूरे सप्ताह के लिए कितने बॉक्स लगभग में बताना है की आवश्यकता होगी। देखिए कितने बॉक्स की होगी, सबसे पहले हम बल्ब काउंट कर लें पूरे सप्ताह में कितने बल्ब जरूरत होंगे हमें। चूँकि एक बॉक्स में नौ बल्ब आ रहे हैं, टोटल बल्ब निकाल लें तो टोटल बल्ब में हम नौ से भाग दे दें तो हमें क्या बॉक्सों की संख्या प्राप्त हो जाएगी। तो देखिए यहाँ से हम टोटल बल्ब देखते हैं पूरे सप्ताह में टोटल बल्ब की हमें कितने बल्ब की आवश्यकता होगी। तो देखिए सोमवार कितने, तीन और तीन छः हैज हैं, सोमवार में छः हैज हैं, तो यहाँ पे कितने बल्बों की आवश्यकता होगी, छः दूनी बारह बल्ब की। तीन तीन छः हैज हैं, एक हैज दो बल्ब को दर्शा रहा है तो छः हैज कितने बारह बल्ब को दर्शाएंगे। मंगलवार को देखिए, यानी कि सोमवार को हमें बारह बल्ब की आवश्यकता होगी, मंगलवार को तीन और चार सात, सात हैज और एक हैज दो बल्ब को, सात दूनी चौदह, यानी कि मंगलवार को हमें चौदह बल्बों की आवश्यकता होगी। बुधवार को चार हैज हैं, चार दूनी आठ, यानी कि हमें बुधवार आठ बल्ब की आवश्यकता होगी। गुरुवार तीन दो पाँच हैज तो पाँच दूनी दस बल्ब की यहाँ आवश्यकता होगी। शुक्रवार को देखिए सात हैज हैं, सात दूनी चौदह बल्ब की हमें शुक्रवार को आवश्यकता होगी। शनिवार को चार हैज हैं तो चार दूनी आठ बल्ब की यहाँ पे हमें ज़रूरत होगी। और रविवार को देखिए तीन तीन छः तीन नौ, कितने हैं, नौ हैज हैं, तो नौ दूनी अठारह बल्ब की आवश्यकता हमें शनिवार को होगी। यानी टोटल हमें एक सप्ताह में कितने बल्बों की आवश्यकता होगी, हम इनको ऐड कर दें, बारह यहाँ पे, चौदह आठ दस चौदह आठ अठारह, इन सबको ऐड कर दें तो हमें पूरे सप्ताह में क्या आ जाएगी, बल्बों की संख्या आ जाएगी, यानी कि इतने बल्बों की हमें पूरे सप्ताह में आवश्यकता होगी। चूँकि यहाँ क्या कह रहा है, एक बक्से में कितने नौ बल्ब आ सकते हैं, तो टोटल बल्ब निकाल लें हम, उसमें नौ से भाग दे दें तो हमें कुल बक्सों की संख्या प्राप्त हो जाएगी। बक्से की संख्या किसमें निकालना है, हमें लगभग में निकालना है। देखिए हम इसको सॉल्व करते हैं। अब देखिए बल्ब की संख्या आ गई हमें, सोमवार में बल्ब की संख्या बारह, मंगलवार में चौदह, इसी तरीके से हमें रविवार तक के बल्बों की संख्या निकाल ली हमने। अब देखिए पूरे सप्ताह के लिए क्या करें, हमें टोटल करना पड़ेगी, यानी कि देखिए बारह, देखिए बारह प्लस चौदह प्लस आठ प्लस दस प्लस चौदह प्लस आठ और प्लस अठारह, इन सबको ऐड करना पड़ेगी तो हमें क्या आ जाएगी, पूरे सप्ताह में टोटल बल्बों की संख्या आ जाएगी। तो चलिए इनको ऐड करते हैं हम। देखिए इनको ऐड कीजिए, बारह और आठ बीस, बीस और दस तीस, चौंतीस, चौंतीस और दस कितने हो जाएंगे, चवालीस, चवालीस और चौदह, और देखिए चार को ऐड कीजिए अड़तालीस, अड़तालीस में हम दस ऐड करेंगे अट्ठावन, अट्ठावन में हम देखिए यहाँ से कितने ऐड कर देंगे दो साठ, छियासठ, छियासठ में हम अठारह को ऐड करेंगे, छियासठ में हम किसको अठारह को ऐड करेंगे तो कितने आ जाएंगे, देखिए छः और आठ कितने हो गए, देखिए आठ छः, आठ और छः कितने हो जाएंगे चौदह, हाथ आई एक, तो देखिए सात और एक आठ, यानी कि हमें कितने बल्बों की आवश्यकता होगी, चौरासी बल्बों की आवश्यकता होगी। टोटल हम इसको काउंट करें, चलिए एक बार फिर से काउंट कर लेते हैं ताकि हम देख लें हमने कहीं गलत तो ऐड नहीं किए। देखिए यहाँ पर कितने थे, तीन हैज और तीन छः हैज, छः दूनी बारह बल्ब यहाँ हो जाएंगे, तीन और चार सात दूनी चौदह बल्ब यहाँ हो जाएंगे, चार दूनी आठ बल्ब बुधवार को, और तीन दो पाँच, पाँच दूनी दस बल्ब गुरुवार को, तीन तीन छः सात, सात दूनी चौदह बल्ब शुक्रवार को, शनिवार को चार दूनी आठ बल्ब, और रविवार को तीन तीन छः तीन नौ, नौ दूनी अठारह बल्ब। देखिए बारह चौदह आठ दस चौदह और फिर आठ और फिर कितने अठारह, इनको टोटल करें तो देखिए इनको टोटल करते हैं हम। देखिए इस बार हम अलग तरीके से ऐड करते हैं, दो चार छः, हम इकाई इकाई अंक वालों को ऐड करते हैं, दो और चार छः, छः और आठ कितने हो गए, देखिए छः और आठ चौदह, जीरो है चौदह, चौदह चार कितने हो जाएंगे अठारह, अठारह और आठ छब्बीस, छब्बीस और आठ कितने हो जाएंगे, छब्बीस और आठ ऐड करें हम, देखिए छब्बीस में हम चार करें तीस और फिर चार बचे चौंतीस, चौंतीस की कितनी आ गई चार, हाथ आई तीन, तो तीन और एक चार पाँच, छः, सात और एक आठ। देखिए कितना है, चौरासी, यानी कि हमने सही काउंट किया। इस तरीके से आप इसको एक बार रीचेक जरूर कर लें, हो सकता है आप कहीं थोड़ी बहुत ऐड करने में मिस्टेक कर रहे हो, जनरली ऐसी गलती हमसे हो जाती है। देखिए यहाँ पे टोटल बल्बों की संख्या कितनी आई, चौरासी। देखिए हमने पूरे सप्ताह में बल्बों की संख्या निकाल ली। अब क्वेश्चन को फिर से पढ़ते हैं। यदि एक बक्से में नौ बल्ब आ सकते हो तो पूरे सप्ताह के लिए कितने बक्सों यानी कि लगभग में बताना की आवश्यकता होगी। तो पूरे सप्ताह में बल्बों की संख्या निकाल ली कितनी, चौरासी बल्ब की आवश्यकता होगी पूरे सप्ताह में। चूँकि एक बक्से में नौ बल्ब हैं तो चौरासी बल्ब के लिए कितने बक्से की आवश्यकता होगी, चौरासी हम नौ से भाग दे दें। देखिए नौ नाम इक्यासी, इक्यासी बचे तीन दशमलव, देखिए नौ नाम इक्यासी कितने बचे यहाँ पे तीन, तो देखिए तीस में नौ दो अठारह, नौ तिया सत्ताईस। देखिए नौ दशमलव तीन हम लगभग में निकाल लें, यानी कि नौ दशमलव तीन बक्से की आवश्यकता होगी, यानी कि नौ से तो अधिक बक्से की आवश्यकता होगी। ये दशमलव तीन है तो ऑप्शन में देखते हैं, पहला है ग्यारह, ग्यारह नहीं होगी, दूसरा है नौ। देखिए नौ दशमलव तीन बक्से यानी कि नौ से अधिक बक्से की आवश्यकता होगी, तो नौ से अधिक कौन सा होगा, दस। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा, यानी कि हमें पूरे सप्ताह के लिए कितने बक्से की आवश्यकता होगी, दस बक्से। तो दस बक्से में कितने बल्ब आ जाएंगे, चौरासी से अधिक ही होंगे। तो हमें पूरे सप्ताह में कितने बल्ब चाहिए, सिर्फ चौरासी बल्ब चाहिए। चौरासी से थोड़े से अधिक बल्ब आएंगे तो हम चौरासी तो ज़रूरत है ही है ना, एक सप्ताह में अभी बिक्री करना है तो चौरासी बल्ब चाहिए, यानी कि हमें दस बॉक्सों की आवश्यकता होगी। चलिए हम नेक्स्ट तरह के डायग्राम के बारे में समझते हैं। देखिए यहाँ निर्देश दिया है प्रश्न संख्या अठारह से बाईस, निम्नलिखित रेखा आरेख किसी कंपनी की वर्ष 2001 से 10 के मध्य वार्षिक बिक्री के आंकड़ों को दर्शाता है। आरेख का अध्ययन करें और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें, यानी कि हमें इस आरेख का अध्ययन करना है और इससे संबंधित क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे हमें उनका उत्तर देना है। देखिए इसको क्या कहते हैं हम, आरेख कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, रेखा आरेख कहते हैं। इस तरीके से डायग्राम। इससे पहले वाली वीडियो हमने दंड आलेख और पाई चार्ट के क्वेश्चन भी सॉल्व किए हैं, यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उनको भी जरूर देख लें। तो देखिए आज हम रेखा आरेख के बारे में देखते हैं यहाँ पे। तो देखिए क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन नंबर अठारह, वर्ष 2006 में बिक्री की तुलना में वर्ष 2008 में बिक्री में कितने प्रतिशत की कमी आई। क्वेश्चन को फिर से समझिए, क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, वर्ष 2006 में बिक्री की तुलना में वर्ष 2008 में बिक्री में कितने प्रतिशत की कमी आई, यानी कि 2006 में जो बिक्री हुई है उसकी तुलना में 2008 में देखा जाए तो बिक्री में कितने प्रतिशत की कमी आई है, यानी कि 2006 में अधिक बिक्री हुई और 2008 में कम बिक्री हुई, तभी हमें क्या पूछा है, प्रतिशत कमी पूछी है। तो डायग्राम को यहाँ पर समझिए। देखिए इस साइड क्या दिया है, वर्ष दिए 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, इस तरीके से 2010 तक। और ऊपर क्या दिया है यहाँ पे, बिक्री, किसमें, रुपए करोड़ में। यानी कि हम 2001 की बात करें 2001 में कितनी बिक्री हुई है तो इससे ऊपर देखेंगे यहाँ पे इस बिंदु पे और इसके सामने, यानी कि दो करोड़ की। इसी तरह 2002 में यहाँ से, यानी कि इसमें भी दो करोड़ की बिक्री। 2003 में देखिए इसके सामने ऊपर देखेंगे और इसके सामने, यानी कि 2003 में तीन करोड़ की बिक्री। 2004 में देखें तो चार करोड़ की बिक्री। 2005 में देखें तो 10 करोड़ की बिक्री। इस तरीके से हम इस डायग्राम को देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है 2006 में बिक्री की तुलना में वर्ष 2008 में बिक्री में कितने प्रतिशत की कमी आई। तो सबसे पहले हम 2006 में देखते हैं 2006 में कितनी बिक्री हुई है। देखिए 2006 में से ऊपर देखेंगे इस बिंदु पे और इसके सामने देखेंगे, यानी कि 2006 की बात करें तो 2006 में कितनी बिक्री हुई है। देखिए 2006 यहाँ पे है बिंदु, इसके सामने 6 करोड़, यानी कि 2006 में 6 करोड़ की बिक्री हुई है। 2006 में बिक्री की तुलना में वर्ष 2008 में देखना है हमें, 2008 में बिक्री में कितने प्रतिशत की कमी आई है। तो देखिए 2008 देखिए, 2008 के सामने बिंदु और इसके सामने 5 करोड़, यानी कि 2008 में कितनी बिक्री हुई है, 5 करोड़। हम इस तरीके से इस डायग्राम में देखते हैं, यहाँ से ऊपर देखते हैं और फिर उस बिंदु के सामने देखते हैं। तो 2006 में 6 करोड़ की बिक्री हो रही है और 2008 में 5 करोड़ की, यानी कि ऐसे देखें हम तो 2008 में 1 करोड़ की बिक्री कम हो रही है। लेकिन हमें किसमें निकालना है, कितने प्रतिशत कमी है, हम प्रतिशत में निकालना है। देखिए प्रतिशत में निकालने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, पहले इन दोनों का अंतर कर देंगे। 2006 में 6 करोड़ और 2008 में कितना, 5 करोड़, यानी कि इनका अंतर देखें तो कितना, 1 करोड़ की कमी आई। तो प्रतिशत में से हम कैसे निकालेंगे, देखिए जितनी कमी है वृद्धि हुई है उसे ऊपर लिखेंगे, यानी कि 1 करोड़ की कमी आई। 2006 में 6 करोड़ की बिक्री हो रही थी, 2008 में 5 करोड़ की, यानी 1 करोड़ की कमी आई। कमी है वृद्धि को ऊपर लिखते हैं, बटे नीचे क्या लिखते हैं, जिसकी तुलना में बात की गई है, यानी कि यहाँ 2006 में बिक्री की तुलना में बात की गई है, जो भी पहले दिया उसे पहले लिख दें, या फिर आप उसे समझ जिससे तुलना की बात की गई है। वर्ष 2006 में बिक्री की तुलना में, यानी कि 2006 में कितनी बिक्री हुई है, 6, तो वो यहाँ लिखेंगे इंटू 100, प्रतिशत की बात की इसलिए 100। देखिए इसको सॉल्व करते हैं, 2 से 2 3 6, 2 से 2 पन्ने 10 50, यानी कि देखिए पचास बटे तीन, इसको और सॉल्व करते हैं, तीन से तीन एकम तीन बीस, तीन पाँच पाँच तीन छः अठारह, सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत। तो कितने प्रतिशत कमी आई, तो देखिए सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत की कमी आई। तो ऑप्शन देखिए हमारा सी यहाँ पे सही आंसर होगा। इस तरीके से हम इस तरह के क्वेश्चनों को सॉल्व करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19। वर्ष 2002 में बिक्री का वर्ष 2007 में बिक्री के साथ अनुपात है। देखिए अब हमें इसमें क्या अनुपात पूछ लिया, 2006 में जो बिक्री हो रही है उसका 2007 में बिक्री से अनुपात पूछा है। तो 2002 में देखते हैं हम कितनी बिक्री हुई है, इसके ऊपर देखा और इसके सामने 2002 में कितनी बिक्री हुई है, 2 करोड़ की।
और 2007 में बिक्री की देखें तो 2007 इसके ऊपर देखिए यहाँ पे और इसके सामने छः, यानी कि 2007 में कितनी बिक्री हुई, छः करोड़ की। 2002 में दो करोड़ की, 2007 में छः करोड़ की। इनमें अनुपात पूछा है, देखिए अनुपात के लिए कुछ नहीं करेंगे, बीच में अनुपात लगा देंगे। हम देखेंगे, देखिए अनुपात का मतलब क्या होता है, बटे, यानी कि दो बटे छः। हम देखिए यदि कैंसिल हो रहा है तो इसको हम कैंसिल कर लेंगे, दो एकम दो, दो तीन छः, यानी कि दो एकम दो, दो तीन छः, एक बटे तीन यानी कि एक अनुपात तीन। दो हज़ार दो में बिक्री का वर्ष 2007 में बिक्री के साथ क्या अनुपात होगा, एक अनुपात तीन होगा। तो देखिए ऑप्शन बी यहाँ पे एक अनुपात तीन हमारा सही आंसर होगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस। वर्ष 2003 से 2007 की अवधि के दौरान कंपनी की औसत बिक्री रुपए करोड़ में है, यानी कि 2003 से लेकर 2007 तक की अवधि में कंपनी की जो बिक्री हुई हमें उसका औसत निकालना है। देखिए औसत निकालने के क्या करते हैं हम, तो कुल योग बटे संख्या। औसत निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, कुल योग बटे संख्या, यानी कि 2003 से 2007 की अवधि में जितनी बिक्री हुई है उसके लिए हम टोटल करेंगे और बटे संख्या से हम भाग दे देंगे। तो देखिए 2003 से लेकर हम 7 तक की अवधि में देखते हैं कितनी बिक्री हुई है। 2003 में देखते हैं, इसके ऊपर इसके सामने 2003 में देखते हैं हम कितने की बिक्री हुई है, तीन करोड़। 2004 में चार करोड़, 2005 में देखिए ऊपर दस करोड़, 2006 में 2006 में छः करोड़ और 2007 में देखिए 2007 में भी छः करोड़। 2003 से 2007 की अवधि की बात की है तो 2003 से लेकर 2007 तक की अवधि में हमने देख लिया कितनी बिक्री हुई है, तीन करोड़, चार करोड़, दस करोड़, छः करोड़ और पाँच करोड़। हम इसका टोटल करेंगे बटे नीचे क्या संख्या से भाग देंगे, यानी एक दो तीन चार पाँच, कितनी संख्या है पाँच, तीन और दो पाँच। ऊपर हम क्या करते हैं टोटल निकालते हैं बटे संख्या से भाग दे देते हैं, हमें क्या आ जाता है औसत आ जाता है। तो देखिए इसको ऐड कीजिए, चार तीन सात, सात और दस कितने हो गए सत्रह, सत्रह और छः तेईस, तेईस छः कितने हो जाएंगे उनतीस बटे पाँच। अब पाँच से इसमें भाग देंगे उनतीस में, तो देखिए पाँच से उनतीस में भाग दीजिए, पचम पच्चीस, कितने बचे चार दशमलव पनठ चालीस। देखिए सारे करोड़ में ही है, तीन करोड़, चार करोड़, दस करोड़, छः करोड़, दस करोड़, सॉरी छः करोड़। तो हमें करोड़ में चेंज करने की आवश्यकता ही नहीं है, करोड़ में पूछा है तो ऑलरेडी हमारे पास जो बिक्री है वो करोड़ में ही है। तो देखिए कुल योग करा बटे संख्या उनतीस बटे पाँच कितना आ गया पाँच दशमलव आठ। तो देखिए ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा पाँच दशमलव आठ सही आंसर होगा। इस तरीके से हम इस रेखा आलेख और जो भी दिया हो दंड आलेख पाई चार्ट है ना, इस तरीके से हम इसके सॉल्व करते हैं।
चलिए इसी डायग्राम संबंधित हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, वर्ष 2005 में पिछले वर्ष की तुलना में बिक्री में वृद्धि का प्रतिशत है। देखिए 2005 में क्या पूछ लिया, पिछले वर्ष की तुलना में बिक्री में वृद्धि का प्रतिशत है, यहाँ पर वृद्धि का प्रतिशत पूछ लिया। देखिए 2005 कहाँ पे है, देखिए 2005 यहाँ है। 2005 में देखें तो कितनी बिक्री हुई है, 10 करोड़ की। 2005 में देखें तो कितनी बिक्री हुई है, 10 करोड़ 2005 में बिक्री हुई है। लेकिन क्वेश्चन क्या पूछा है, 2005 में पिछले वर्ष की तुलना में बिक्री में वृद्धि का प्रतिशत निकालना है, यानी कि पिछले वर्ष की तुलना में 2005 में कितने प्रतिशत अधिक वृद्धि हुई। देखिए 2005 है तो 2004 में देखेंगे हम, 2005 से पिछले वर्ष यानी कि 2004, 2004 में देखिए कितनी बिक्री हुई, 4 करोड़। देखिए 2004 में 4 करोड़ और 2005 में 10 करोड़। तो क्वेश्चन ने पूछा है 2005 में पिछले वर्ष की तुलना में बिक्री में कितनी वृद्धि हुई है। पहले वृद्धि निकाल लें फिर उसका प्रतिशत निकाल लेंगे। देखिए 2004 में 4 करोड़ की बिक्री हो रही थी तो 2010 में कितनी हो गई, सॉरी 2005 में 10 करोड़ की, यानी कि कितना अंतर आया, 6 करोड़ का। यानी कि 2005 में 2004 से 6 करोड़ अधिक रुपए की बिक्री हुई। तो इसे हम प्रतिशत में निकालना है। तो देखिए अभी बताया मैंने, जितनी भी वृद्धि कमी हो उसको हम ऊपर लिखेंगे बटे जिससे तुलना की गई है। 2005 में पिछले वर्ष, पिछले वर्ष की तुलना की बात की गई है तो पिछला वर्ष कौन सा है, 2004। तो 2004 में बिक्री कितनी है, 4 करोड़। तो पिछले वर्ष का बिक्री हम यहाँ लिखेंगे इंटू 100 प्रतिशत की बात की है। तो देखिए इसको सॉल्व करते हैं, दो दूनी चार, दो तीन छः, दो से इसको दो पन्ने दस बीस, ऊपर कितना आ गया तीन इंटू पचास, तो पाँच तीन पंद्रह, कितना जाएगा एक सौ पचास प्रतिशत। यानी कि 2005 में पिछले वर्ष की तुलना में बिक्री का प्रतिशत देखें तो कितनी वृद्धि हुई, 150 प्रतिशत की। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 22, वर्ष 2005 से वर्ष 2008 तक कुल बिक्री रुपए करोड़ में है। देखिए 2005 से लेकर 2008 तक की कुल बिक्री पूछ लिया, 2005 से 2008 तक कुल कितनी बिक्री हुई है। तो देखिए हम इसके लिए क्या करेंगे, 2005 से लेकर 2008 तक की बिक्री को हम प्लस कर देंगे तो हमारी क्या आ जाएगी, कुल बिक्री आ जाएगी। 2005 में देखिए कितनी हुई है, 10 करोड़, 2006 में 6 करोड़, 2007 में 2007 में भी 6 करोड़ और 2008 में 2008 में कितनी हुई, 5 करोड़। तो कुल बिक्री पूछी है तो हम इसको टोटल कर देंगे। देखिए 16 16 और 6 कितने हो जाएंगे, 22 5 27, यानी कि 2005 से लेकर 2008 तक कुल कितनी बिक्री हुई है, तो वो हुई 27 करोड़ की।
देखिए इस टॉपिक से इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यदि आपने इस टॉपिक की और वीडियो नहीं देखी तो प्लेलिस्ट में जाकर आप उनको भी ज़रूर देख लें। देखिए यहाँ पर हमारा एक पार्ट सिलेबस का कंप्लीट होता है। मैं आपको सिलेबस में दिखा देता हूँ हमने कहाँ से स्टार्ट किया था। देखिए आप सिलेबस में देख पा रहे होंगे, मैंने जैसे कि बताया था इसकी पहले वाली क्लास में कि हम सिलेबस को मोटे तौर पर दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। पहला हम संख्या पद्धति ले लें, इसके अंदर ये सारे टॉपिक आ जाएंगे, जोड़ना, घटाना, भिन्न वगैरह। और दूसरा टॉपिक हमने लिया था ज्यामिति, यानी कि ज्यामिति के अंदर सारी चीज़ आएंगी, वृत्त, त्रिभुज, रेखा, रेखाखंड, है ना। अभी हम कौन सा टॉपिक पढ़ रहे थे, अभी हम पढ़ रहे थे देखिए दैनिक जीवन से संबंधित विभिन्न आंकड़ों को एकत्रित करना। अभी हमने यहाँ तक पढ़ा, यानी कि हमने Geometry से स्टार्ट किया था। और अभी देखिए Geometry में सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, मूल ज्यामिति अवधारणा, किरण, रेखा खंड, कोण, इस तरीके से हमने स्टार्ट किया टॉपिक वाइज टॉपिक। हमने कहाँ तक पढ़ लिया, देखिए वृत्त भी पढ़ा हमने, वृत्त केंद्र, त्रिज्या, व्यास, है ना। इस तरह वृत्त, त्रिज्या, व्यास में परस्पर संबंध, सममित आकृति, यहाँ पे हमारा एक कंप्लीट हो चुका है। देखिए हमने कहाँ तक पढ़ लिया, देखिए परिवेश में टू डी आकृतियों की पहचान, यानी कि आयत क्या होता है, त्रिभुज क्या होता है, वृत्त क्या होता है, इस तरीके से टू डी आकृतियों की हमें पहचान करना है। वो बहुत सरल है, आप देख के ही पहचान लोगे ना। दैनिक जीवन से संबंधित विभिन्न आंकड़ों को एकत्रित करना, हम इस टॉपिक के बारे में अभी पढ़ रहे थे। तो देखिए मैं आपको और बता देता हूँ सिलेबस पीछे हमने कहाँ तक पढ़ लिया। देखिए सिलेबस में आप पीछे देख पा रहे हो, जैसे कि यहाँ पे एक टॉपिक है सममित पर, सममिति पर आधारित ज्यामिति पैटर्न, और दूसरा है दंड आलेख के माध्यम से प्रदर्शित कर उससे निष्कर्ष निकालना। देखिए दंड आलेख से किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हमने इसी टॉपिक के अंदर पढ़ा। और सममित पर आधारित देखिए सममिति वाला टॉपिक हम इसमें पढ़ चुके हैं, आपको पीछे दिखा देता हूँ। सममिति वाला टॉपिक हम यहाँ पे पढ़ चुके हैं, वृत्त वाले टॉपिक में। वृत्त देखिए वृत्त, त्रिज्या, व्यास में परस्पर संबंध, सममिति आकृति, यानी कि सममिति वाला टॉपिक हम यहाँ पर पढ़ चुके हैं। अब देखिए Geometry से हमने स्टार्ट किया था, यानी कि ज्यामिति से यहाँ से लेके हम कहाँ तक पढ़ चुके हैं, देखिए यहाँ तक तो हम पूरा पढ़ चुके हैं आंकड़ों की समझ तक। और इसके पीछे भी देखिए सिलेबस के पीछे सममिति, हमने सममिति अभी बताया, सममिति टॉपिक भी पढ़ चुके हैं हम, दंड आलेख भी पढ़ चुके हैं। अब देखिए पीछे हमारा क्या बचा, घड़ी बची। घड़ी के समय को घंटे तथा मिनट में पढ़ना, ए एम और पी एम के रूप में व्यक्त करना, और 24 घंटे की घड़ी का 12 घंटे संबंध, और दैनिक जीवन में दैनिक जीवन की घटनाओं में लगने वाले समय अंतराल की गणना। देखिए गुणा तथा भाग पैटर्न, गुणा और भाग हम किसमें पढ़ेंगे, नंबर सिस्टम के अंदर ही पढ़ेंगे। देखिए तीन टॉपिक बच रहा है यहाँ पे, तीन लाइन में अलग अलग है ना, वैसे एक ही टॉपिक है, यहाँ पे तीन अलग अलग लाइनों में दिया है, यानी कि घड़ी बच रही है यहाँ पे पीछे, हम इस दोनों को पढ़ चुके हैं। गुणा भाग किसमें पढ़ेंगे हम, नंबर सिस्टम में। देखिए घड़ी वाले टॉपिक को भी मैं बता देता हूँ आपको कहाँ पे पढ़ेंगे हम। मोटे रूप से सिलेबस को दो पार्टों में बांट रहा है, नंबर सिस्टम और Geometry. तो घड़ी वाले टॉपिक को हम नंबर सिस्टम के अंदर पढ़ेंगे। कहाँ पे पढ़ेंगे, देखिए नंबर सिस्टम में हम यहाँ पे पढ़ेंगे जब पैसा देखिए, पैसा, लंबाई, भार, आयतन तथा समय अंतराल। समय अंतराल है, यहाँ पर हम इसको घड़ी वाले टॉपिक को यहाँ पर पढ़ेंगे। तो इससे नेक्स्ट वीडियो हम कहाँ से स्टार्ट करेंगे, अब हम सिलेबस के स्टार्टिंग से स्टार्ट करेंगे, यानी संख्या पद्धति से पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही। यदि आपको अच्छी लगी हो वीडियो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। देखिए, आप सपोर्ट करते रहेंगे तो मैं और अच्छा पढ़ाने की कोशिश करता रहूँगा। यदि आपको वीडियो अच्छी लगती हो तो प्रत्येक वीडियो में आप लाइक, शेयर और कमेंट्स ज़रूर करें और आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, इससे कि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.